नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sainik Samachar यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सैन्य कर्मियों व पेंशन भोगियों के लिए कंटीन स्टोर डिपार्टमेंट का जबरदस्त आदेश। Expiry card, retiring personnel card, damage card, first time applicant, इन सब के लिए कंटीन स्टोर डिपार्टमेंट की तरफ से एक महत्वपूर्ण अपडेट आया हुआ है। तो दोस्तों, देखते हैं पूरी खबर को इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप तक सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आर्मी हेडक्वार्टर की क्वार्टर मास्टर जनरल ब्रांच की तरफ से कंटीन स्टोर डिपार्टमेंट की तरफ से 27 अप्रैल 2020 को ये लेटर जारी किया गया है। दोस्तों, इस लेटर की प्रतिलिपियां सभी कमांड हेडक्वार्टर में भेज दी गई हैं, जितने भी फॉर्मेशन हैं वहां पर भेज दी गई हैं। जैसा कि आप सब्जेक्ट में देख पा रहे हैं, canteen smart card renewal new application, यानी दोस्तों कंटीन कार्ड का जो रिन्यूअल और नया जो एप्लीकेशन है उसके संदर्भ में ये लेटर लिखा गया है। दोस्तों, यहाँ पर 17 सितंबर 2018 का कंटीन कार्ड के प्रोसेस का रेफरेंस दिया हुआ है। दोस्तों, यहाँ पैरा टू में बताया गया है कि कोविड 19 के प्रकोप के कारण एससीपीएल यानी जो कार्ड बनाने वाली कंपनी है उसके परिचालन में बुरी तरह से वो प्रभावित हुआ है, जिसके कारण कंटीन स्मार्ट कार्ड के नए और नवीनीकरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है, जिसके चलते जितने भी सीएसडी लाभार्थी हैं वो कंटीन का सामान लेने से उन्हें वंचित ना किया जाए, उन्हें सामान मिलता रहे, इसी के संदर्भ में इस लेटर में बताया है। तो दोस्तों, फर्स्ट कॉलम ए में देखते हैं, इसमें बताया गया है कि अगर आप का कंटीन कार्ड की अवधि समाप्त हो गई है, कंटीन कार्ड के द्वारा पैच अपडेट के माध्यम से कार्ड की वैधता को 30 जून 2020 तक या फिर इंडिविजुअल को जो भी पहले हो नया कार्ड जारी होने तक वैधता बढ़ाई जाएगी। दोस्तों, उसी तरह से कॉलम बी में रिटायरिंग पर्सनल कार्ड, यानी दोस्तों जो जवान सेवानिवृत्त हो गए हैं लेकिन उनका ex serviceman canteen card की कार्रवाई नहीं हुई है, उन्हें सेवानिवृत्त रिटायर सैनिकों को जो यूआरसी का ब्रोंज कार्ड इशू किया जाता है यूआरसी को, उसी कार्ड से जब तक रिटायर सैनिकों का कंटीन कार्ड जारी नहीं किया जाता, कंटीन कार्ड जब तक नहीं मिलता, तब तक उन्हें कंटीन का सामान यूआरसी ब्रोंज कार्ड के माध्यम से दिया जाएगा।
लेकिन दोस्तों, उस पेंशनर को, उस सेवानिवृत्त को वैलिड डॉक्यूमेंट दिखाना पड़ेगा। जो उसका रिटायरमेंट का वैलिड डॉक्यूमेंट है वो दिखाना पड़ेगा। उसी तरह से दोस्तों सी कॉलम में बताया गया है कि जिन लोगों के canteen card डैमेज हो गए हैं, क्षतिग्रस्त हो गए हैं फिजिकली या टेक्निकली रूप से, उनकी जो संबंधित यूआरसी होगी वो यूआरसी उन्हें यूआरसी ब्रोंज कार्ड के माध्यम से उन्हें सामान दिया जाएगा। जब तक उन लोगों का canteen card जारी नहीं हो जाता है, नया बन के नहीं आता है, यूआरसी इन लोगों के आवेदन की प्रक्रिया करेगा और एससीपीएल की प्रक्रिया जब तक पूरी नहीं होती है। उसी तरह दोस्तों कॉलम डी में बताया गया है कि जो फर्स्ट टाइम अप्लीकेंट्स हैं, जो जवान पहली बार सीएसडी कार्ड, स्मार्ट कार्ड के लिए आवेदन किए हैं, उन जवानों को भी यूआरसी ब्रोंज कार्ड के माध्यम से सामान दिया जाएगा। जब तक उनका नया कार्ड बन करके नहीं आ जाता तब तक वो यूआरसी का जो ब्रोंज कार्ड होता है उसके माध्यम से सामान लेंगे। कॉलम ई में बताया गया है दोस्तों, जो उनका वार्षिक एनुअल वैलिडिटी होती है जो कार्ड की, उसकी प्रक्रिया वो यूआरसी के माध्यम से होगी, चाहे वो एक सर्विसमैन हो चाहे सिविलियन हो, उनकी जो एनुअल वैलिडिटी का काम है वो यूआरसी के माध्यम से किया जाएगा। तो दोस्तों ये कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट की तरफ से ये जानकारी दी गई है। तो दोस्तों जितने भी हमारे फौजी भाइयों को मालूम होगा, जिनको जिनके पास canteen card की इस तरह की समस्या है, उन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। वो यूआरसी में जाएं और कैंटीन का सामान वो ले सकते हैं यूआरसी ब्रोंज कार्ड के माध्यम से। ये जानकारी हमारे हर जवान तक पहुंचनी चाहिए, इसलिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे हर एक जवान को ये जानकारी के बारे में पता चल सके, जिससे उनकी अगर इस तरह की कोई समस्या है तो वो यूआरसी में जाएं और वो अपना सामान ले सकेंगे। तो दोस्तों ये थी जानकारी इस वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय।